और दूस्तों आपका बहुत वह स्वागत हें हमारे चैनल लेकर आज में आपके साथ एसी चीज विलेकर आई हो जो आपको बहुत ही फाइद ही ने अपको इसके फायदे के बारे में आपको पता हुँ चाहे आपकी कैसी भी फूय कमी हो केल्सेय इसे से इस्तमार करना बताऊंगी मैं जो बहुत ही जल्दी हमें आराम लगता है चाहिए कैसी भी समस्या हो इसे सारा छुटारफ आसकते हैं या जे मैंने एक गिलास दूद रख लिया है जे नॉर्मल दूद है अब दूद को हम कर लेंगी गरम अगर आपके हां अगर बीपी कमी है आगर आप आप यहां तो पैरों में जखन रहती है तो आप अपको फरक नजर आएगा इसमें अवाप जी भूत ही तरीके से जल्ली से आराम लगता है आप इसे जलूए यूज करिएगा देगे दूर में हलका हलका सब दूर में वालाने लगा है अच्छे से वाला है आप देख पा रहे होंगे देखी दूद में अबाल आने लगा है अब इस तरीके से हम चम्मस से थोड़ा हलका सा हम चला देगी दूद देखी ओबलने लगा है अब इसमें हम डा देगी मखाने मखाने को हमें ना हमें से भूनना है ना इसे हमें सैपना है मखाना हमारा ही इस इसी तरीके से बनाएब अब मखाने को पकाना है 4-5 मिलड़ के से चाहीं को दूद के साथ हमें पका लेना है कि चार से पास fundamental कि मैंने दूद को पका लिया है दूद्ध कि ध है şi धूल्खक देक सकते हैं काड़ा भी होने लगा ए कि आप इसे चाहे बचों को भी हो चाय बरम को भी यो यसा सब्कु देशना कोई यह बहुत भादय मंद पैता है भाक है कि तक जो चीनी डाली है अगर आपका फिल्म को पाय देंगे बंद देखिए दूद को रख लिया है लेकि हमारा गिलास में हमारा दूद मखाने वाला दूद बनके तयार हो गया है जो तागत का खजाना है आप इसे जरूरी उज़ करिएगा हमारे चैनल पर जो नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही वैल आइकन के बटन को भी प्रस करें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक को हसा की तो चलिए चलते हैं फिरस मिलते हैं इस